तो हेलो गाइस, कैसे आप सब लोग। तो जैसे कि आपको मालूम ही चुका कि अपन अपने चैनल पे redmi note 10 pro की सीरीज़ के वीडियोस लेके आ रहे हैं। अपन बूट लोडर को अनलॉक कर लिए, उसके बाद अपन कस्टम रिकवरी को भी इंस्टॉल कर लिए। अब बारी है उसमें custom ROM को इंस्टॉल करने की। तो आज की वीडियो में मैं first ever custom ROM install करने वाला हूँ मेरे redmi note 10 pro में। बहुत एक्साइटेड हूँ मैं, और इस custom ROM को इंस्टॉल करने के बाद अपने डिवाइस का परफॉर्मेंस अलग ही लेवल पे जाने वाला है। यहाँ पे अपन गेमिंग करेंगे, मैं आपको बताता हूँ कि कैसा आपको परफॉर्मेंस मिल रहा है custom ROM इंस्टॉल करने के बाद। एक छोटा सा ओवरव्यू दे देता हूँ मैं कि अपन क्या क्या करने वाले हैं इस वीडियो में। सबसे पहले अपन अपने डिवाइस में custom ROM को इंस्टॉल करेंगे। Step-by-step आपको बताता हूँ कि मैं कैसा इंस्टॉल करा custom ROM मेरे redmi note 10 pro में। और उसके बाद अपन अपने डिवाइस को रूट करेंगे with the help of Apatch. Apatch installation भी आपको मैं बताता हूँ वीडियो में कैसा होता। एट लास्ट अपन यहाँ पे गेमिंग करेंगे, परफॉर्मेंस कैसा मिलता है गेमिंग में मैं आपको बताता हूँ। So without wasting any time let's get started. और चैनल को SUBSCRIBE नहीं करे तो अब तक SUBSCRIBE कर दो।
तो यहाँ पे मैं थोड़ा सा एक ओवरव्यू देना चाहता हूँ। ये है मेरा redmi note 10 pro, इसमें MIUI इंस्टॉल्ड है, आप देख सकते हैं यहाँ पे, और ये बहुत लैगी है। इसमें मैं तकरीबन एक महीने से गेमिंग कर रहा हूँ, मेरे को उधर गेमिंग में बहुत ज़्यादा लैग मिल रहा। इवेंट पे उतर रहा हूँ तो फ़ोन इतना ज़्यादा हीट हो जा रहा, इतना ज़्यादा लैग हो रहा, खेलने भी नहीं आ रहा। एक एनिमी यहाँ पे किल नहीं कर सक रहा हूँ मैं इवेंट में। तो अपन इसको थोड़ी देर में बीस्ट फ़ोन में कन्वर्ट करने वाले हैं। यहाँ से जल्दी जल्दी अपन फाइल्स को डाउनलोड करेंगे। तो मैं यहाँ पे redmi note 10 pro updates वाले चैनल पे आ गया टेलीग्राम पे। वैसे तो अपन यहाँ पे कौन सा भी रोम डाउनलोड करके अपने redmi note 10 pro में इंस्टॉल कर सकते हैं, लेकिन मैं प्रेफर करता हूँ यहाँ पे मैं LineageOS को ट्राई करना चाह रहा हूँ सबसे पहले, जो कि मेरा फेवरेट custom ROM है। तो यहाँ पे डाउनलोड वाले ऑप्शन पे टैप करके इसको मैं डाउनलोड कर लेता हूँ। आप देख सकते हैं यहाँ पे LineageOS लेटेस्ट वर्जन को यहाँ पे मैं ट्राई करने वाला हूँ। यहाँ पे डाउनलोड वाले बटन पे टैप करके मैं इसको डाउनलोड कर लेता हूँ। एंड यहाँ पे अपन बूट इमेज को भी डाउनलोड कर लेंगे। इसकी मदद से अपन अपने डिवाइस को रूट करेंगे ए पैच की मदद से। तो यहाँ पे अपन ये वाले बूट इमेज को भी यहाँ से अपन डाउनलोड कर लेंगे। मैं यहाँ पे ऑलरेडी डाउनलोड कर लिया सारे फाइल्स। यहाँ पे मैं फाइल मैनेजर को ओपन करता हूँ। आप देख सकते हैं LineageOS और ये बूट इमेज दो यहाँ पे मेरे पास फाइल्स है। तो इसको मैं अपने redmi note 10 pro में मूव करता हूँ। तो जो LineageOS है वो वनीला बिल्ड के साथ आता है, उसमें जी ऐप्स आपको इंक्लूड नहीं मिलते, तो अपने को जी ऐप्स अलग से फ्लैश करना पड़ता। तो यहाँ पे रिकमेंडेड जी ऐप्स में यहाँ पे मिंट दी जी ऐप्स यूज कर रहा हूँ एंड्रॉइड 14 वाले। LineageOS का जो वर्जन है वो एंड्रॉइड 14 है, तो यहाँ पे अपन एंड्रॉइड 14 के मिंट दी जी ऐप्स डाउनलोड कर लेंगे जल्दी जल्दी। देख सकते हैं यहाँ पे आर्म 64 है अपना डिवाइस। तो अभी मिंट दी जी ऐप्स भी डाउनलोड हो गए। तो यहाँ पे मैं सारे फाइल्स को अपने redmi note 10 pro में मूव कर लिया। आप देख सकते हैं यहाँ पे LineageOS है 21.0 और मिंट दी जी ऐप्स है। बूट इमेज को अभी मैं मूव नहीं किया, क्यों बोले तो अपना डिवाइस फॉर्मेट होता तो बूट इमेज भी उड़ जाती। तो अपन चलते हैं अब अपने डिवाइस पे, इसको अपन इंस्टॉल करेंगे। देख सक देखेंगे अपन इंस्टॉलेशन सक्सेसफुल होता है क्या नहीं, कुछ एरर मिलता है क्या अपने को। तो स्टार्ट करेंगे अपन प्रोसेस को। यहाँ पे मैं अपने डिवाइस को रिकवरी में बूट करता हूँ। मैं यहाँ पे अपने डिवाइस में ऑलरेडी TWRP इंस्टॉल कर लिया। तो TWRP की मदद से अपन यहाँ पे अपने डिवाइस में LineageOS को इंस्टॉल करेंगे। वैसे आपको वीडियो मिल जाती कि मैं इसमें कैसे TWRP इंस्टॉल किया, जाके देख लेना, चैनल पे अवेलेबल है वीडियो। देख सकते हैं यहाँ पे मैं में आ गया। यहाँ पे आपको सबसे पहले वाइप पे चलना है, एडवांस वाइप पे आपको टैप करना है। यहाँ पे डेल्वी, कैच, मेटा डेटा, डेटा, इतने सारे पार्टीशंस को आपको सेलेक्ट करना है। इन पार्टीशन को सेलेक्ट करके जैसे आप वाइप करेंगे तो आपका जो करंट custom ROM है जो कि MIUI 13 का है वो यहाँ पे इरेज हो जाता। तो इस पर टैप करके यहाँ पे मैं स्वाइप टू वाइप कर देता हूँ। देख सकते हैं यहाँ पे जो वाइप है वो सक्सेसफुल हो गया। होम पे टैप करता हूँ मैं, इंस्टॉल पे चलता हूँ और यहाँ पे देख सकते हैं दो फाइल्स है, LineageOS 21.0 और मिंडी जी ऐप्स। तो ये दोनों फाइल्स को अपन यहाँ पे इंस्टॉल करेंगे। सबसे पहले LineageOS को मैं इंस्टॉल कर लेता हूँ। तो देख सकते हैं यहाँ पे इंस्टॉलेशन स्टार्ट हो गया। ज्यादा टाइम नहीं लगता, थोड़ी देर में इंस्टॉल हो जाता, बस थोड़ा आपको वेट करना है। तो देख सकते हैं यहाँ पे फ्लैशिंग प्रोसेस सक्सेसफुल हो गया एंड यहाँ पे अपने को कोई भी एरर देखने को नहीं मिला। जो custom ROM है वो सक्सेसफुली अपने redmi note 10 pro में इंस्टॉल हो गया। यहाँ पे मैं बैक वाले बटन पे आ जाता हूँ और यहाँ पे अपन मिंट दी जी ऐप्स को फ्लैश कर लेंगे। अब जी ऐप्स इसमें इनबिल्ट नहीं है, अपने को अलग से फ्लैश करने का है तो फ्लैश कर देता हूँ मैं। जी ऐप्स भी यहाँ पे फ्लैश होना स्टार्ट हो जाते हैं। देख सकते हैं यहाँ पे जी ऐप्स भी सक्सेसफुली फ्लैश हो गए। यहाँ पे अपन होम पे टैप करेंगे, वाइप पे चलेंगे, यहाँ पे फॉर्मेट डेटा पे टैप करता हूँ मैं, कीबोर्ड पे वाई ई एस टाइप करके अपन टिक कर देंगे तो अपना डिवाइस है वो फॉर्मेट हो जाता। फॉर्मेट यहाँ पे रिकमेंडेड है, अगर विदाउट फॉर्मेट के आपका डिवाइस बूट नहीं होता, बूट लूप में चले जाता डिवाइस, तो फॉर्मेट कर लेना। फॉर्मेट होने के बाद रिबूट सिस्टम पे टैप कर देता हूँ मैं, तो अपना डिवाइस अब रेडी है। LineageOS में अपना डिवाइस बूट करता हूँ। आपको मैं लाइव बता दूँ, कुछ भी कट वगैरह मैं नहीं लगा रहा हूँ इधर। तो देख सकते हैं आप LineageOS का बूट एनिमेशन इधर आ गया। तो यहाँ पे बूट हो गया, इसको मैं जल्दी से सेटअप करता हूँ। आप देख सकते हैं यहाँ पे LineageOS अपने डिवाइस में सक्सेसफुली इंस्टॉल हो गया। कुछ ऐसा इंटरफेस अपने को देखने को मिल रहा और ये लिटरली मैं बता रहा हूँ बहुत स्मूथ है। मैं यूजुअली LineageOS को ज़्यादा यूज़ करता हूँ, क्यों बोले तो स्मूथनेस बहुत किराक रहती है इसमें और इसका यूआई बहुत परफेक्ट रहता। गेमिंग भी इसमें अपन ठीक ठाक कर ले सकते हैं। तो मेरे को पर्सनली LineageOS बहुत अच्छा लगता। ये मैं अपने खुद के एक्सपीरियंस से आपको बता रहा हूँ, बहुत से custom ROMs में अपने डिवाइस में ट्राई करा, मैं LineageOS से बहुत इंप्रेस्ड हुआ। लेकिन आप देख सकते हैं यहाँ पे कितना स्मूथ है ये, कुछ भी इधर मेरे को उसके यूआई में लैग नहीं मिल रहा, एकदम स्मूथनेस इसकी एकदम ओपी है। वैसे इसका डिस्प्ले का रिफ्रेश रेट कितना है वो अपन चेक कर लेंगे। तो वन ट्वेंटी हर्ट्ज पे भी डिवाइस डिवाइस का डिस्प्ले सेट है, तो आप देख सकते हैं इसकी स्मूथनेस बहुत किराक है। और इस custom ROM में आपको अच्छा खासा बैटरी बैकअप भी मिल जाता। तो अब बारी है अब इसको रूट करने की। ए पैच की मदद से अपन इसको रूट करेंगे, जो कि बहुत सेफ है। ए पैच से अगर आप अपने डिवाइस को रूट करेंगे तो बहुत सेफ रहता है, आपका डिवाइस डैमेज बिल्कुल भी नहीं होता। तो फाइल मैनेजर में चलता हूँ मैं, यहाँ पे मैं सारे फाइल्स को कॉपी कर लिया अपने redmi note 10 pro में आफ्टर फॉर्मेट। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे ए पैच की फाइल है और ये जो बूट इमेज है जो अपन वेबसाइट से डाउनलोड करे थे वो ये बूट इमेज है। ये दो फाइल्स की आपको नीड पड़ती। वैसे ये बूट इमेज हर डिवाइस की अलग अलग रहती, मेक श्योर करना जो आपका डिवाइस है, जो आपका custom ROM का वर्जन है, वो उसी की बूट इमेज यहाँ पे आप निकालना। ये बूट इमेज मैं आपको नहीं दे रहा हूँ, क्यों बोले तो ये सिर्फ मेरे डिवाइस के लिए है। अगर आप इसको कौन से भी दूसरे वर्जन में, कौन से भी दूसरे डिवाइस में अगर इसको फ्लैश कर देंगे तो आपका डिवाइस यहाँ पे बूट लूप में चले जाता। तो मैं नहीं चाहता हूँ कि आपका डिवाइस बूट लूप में जाए। यहाँ पे सबसे पहले मैं ए पैच को इंस्टॉल कर लेता हूँ मेरे डिवाइस में। ए पैच इंस्टॉल होने के बाद ए पैच को मैं ओपन करता हूँ एंड यहाँ पे अपन नॉट इंस्टॉल्ड क्लिक टू इंस्टॉल ये वाला जो ऑप्शन है इस पर टैप करेंगे अपन। यहाँ पे सेलेक्ट इमेज और पैच इमेज जो जो भी लिखा हुआ है उस पर टैप कर दो। इधर आ जाओ, यहाँ पे बूट इमेज है अपनी, इसको अपन सेलेक्ट कर लेंगे। यहाँ पे सेट सुपर की बोल रहा तो मैं इधर कौन से भी सुपर की टाइप कर देता हूँ। तो सुपर की एंटर करने के बाद यहाँ पे अपन स्टार्ट वाले बटन पे टैप कर देंगे। तो जो बूट इमेज है वो यहाँ पे पैच होना स्टार्ट हो जाती है। आपको यहाँ पे ए पैच की खुद की बूट इमेज मिलती है। अगर आप उसको फ्लैश कर देंगे तो आपका डिवाइस यहाँ पे रूट हो जाता, मतलब आपके डिवाइस में ए पैच सक्सेसफुल इंस्टॉल हो जाता। बस इतना करना है आपको, कुछ भी यहाँ पे कॉम्प्लिकेटेड नहीं है। आप देख सकते हैं यहाँ पे ए पैच की जो बूट इमेज है वो इसने क्रिएट कर दी है। यहाँ पे लिखा हुआ है successfully patch, output file is return to, यहाँ पे पाथ भी आपको लिखा हुआ मिलता है। डाउनलोड फोल्डर में ये ए पैच पैच्ड 10763 ये नाम से फाइल क्रिएट हुई है। तो यहाँ पे मैं इसको हटा देता हूँ। वापस से अपन यहाँ पे फाइल मैनेजर में चलेंगे, डाउनलोड वाले फोल्डर में आता हूँ मैं। आप देख सकते हैं यहाँ पे अपने को अलग से बूट इमेज मिल रही है, ए पैच की खुद की बूट इमेज। तो इसको अपन फ्लैश करेंगे अपने इस डिवाइस में। फ्लैश करने के लिए आप टी डब्ल्यू आर पी का भी यूज कर सकते हैं और आप पीसी से भी उसको इंस्टॉल कर सकते हैं। वैसे आपको वीडियोस मिल जाते हैं इसके रिलेटेड, ए पैच कैसा इंस्टॉल करते हैं आप मेरे चैनल पे जाके सर्च करके देख सकते हैं। वहाँ पे आपको डिटेल में बताया मैं पीसी से कैसे इंस्टॉल करना है और टी डब्ल्यू आर पी से आपको इंस्टॉल को करके तो मैं आपको बता रहा हूँ अभी। तो अपन यहाँ पे रिकवरी में बूट होंगे सबसे पहले। तो रिकवरी में आने के बाद यहाँ पे इंस्टॉल पे चलेंगे अपन, डाउनलोड वाले फोल्डर में आ जाता हूँ मैं। यहाँ पे आपको नीचे बटन मिलता है इंस्टॉल इमेज का, इस पे टैप करो तो जो ए पैच की जो पैच्ड फाइल है, इमेज फाइल है, वो यहाँ पे आपको शो करने लग जाती। इस पे टैप करो, बूट पे यहाँ पे आप चेक कर दो एंड यहाँ पे आपको स्वाइप टू कंफर्म कर देना है। तो जो बूट इमेज है वो यहाँ पे सक्सेसफुली फ्लैश हो गई। सिर्फ आपको यहाँ पे रिबूट सिस्टम कर देना है, कुछ भी कॉम्प्लिकेटेड नहीं है। अब आपका डिवाइस में ए पैच यहाँ पे सक्सेसफुली इंस्टॉल हो गया। बस इतना आपको करना रहता, ज्यादा कुछ भी कॉम्प्लिकेटेड नहीं है इधर। तो देख सकते हैं यहाँ पे अपना डिवाइस बूट हो गया। यहाँ पे ए पैच को ओपन करता हूँ, यहाँ पे अपन सुपर की पे अपन एंटर करेंगे तो देख सकते हैं यहाँ पे वर्किंग लिखा हुआ गया, मतलब अपना डिवाइस यहाँ पे रूट हो गया और आपके डिवाइस में ए पैच सक्सेसफुली इंस्टॉल हो गया। अगर मैं चलूँ यहाँ पे रूट चेकर एप्लीकेशन पे, वेरीफाई रूट पे टैप करूँ तो आप देख सकते हैं यहाँ पे रूट नहीं हुआ मेरा डिवाइस, ये शो कर रहा है अभी। वैसे ही अगर मैं इसको यहाँ से क्लोज कर देता हूँ, अगर मैं चलूँ ए पैच पे, यहाँ पे यहाँ पे अपन इस वाले ऑप्शन पे चलेंगे तो इधर अपन सुपर यूजर परमिशन को ग्रांट कर सकते हैं। जो भी ऐप के लिए यहाँ पे आप अगर सुपर परमिशन को ग्रांट कर देंगे उस ऐप के लिए रूट परमिशन ग्रांट हो जाता है। जैसा कि यहाँ पे मैं रूट चेकर एप्लीकेशन को यहाँ से इनेबल कर देता हूँ तो रूट चेकर एप्लीकेशन को रूट मिल चुका है, परमिशन यहाँ पे रूट की इसको मिल चुकी है। अपन चलेंगे यहाँ पे रूट चेकर एप्लीकेशन पे। अब मैं यहाँ पे वेरीफाई रूट पे टैप करता हूँ तो अभी आप देख सकते हैं अपना डिवाइस इधर रूट हो गया। तो ये पावर रहती ए पैच की, सिर्फ जो एप्लीकेशन को आप रूट एक्सेस देना चाह रहे सिर्फ उसी एप्लीकेशन को यहाँ पे रूट दे सकते हैं। मैजिस्क क्या करता आपके पूरे डिवाइस को रूट कर देता, जो कि सेफ नहीं रहता। ए पैच तो अपन इंस्टॉल कर लिए, लेकिन इसकी पावर क्या रहती वो मैं आपको बता दूं। अगर मैं चलो यहाँ पे मेरे बीजीएमआई में, तो यहाँ पे ग्राफिक्स सेटिंग्स में मैं आ जाता हूँ। तो अभी आप देख सकते हैं मेरा Redmi Note 10 Pro by default smooth और अल्ट्रा ग्राफिक्स सपोर्ट करता है। यहाँ पे मैं ग्राफिक्स को एक्सटेंड कर सकता हूँ अगर मैं ए पैच को इंस्टॉल कर लिया तो, तो वो मैं आपको यहाँ पे करके बताता हूँ। हटा देता हूँ।
यहाँ से मैं इसको हटा देता हूँ, यहाँ पे चलता हूँ मैं ए पैच पे, मॉड्यूल वाले सेक्शन पे आ जाता हूँ मैं। यहाँ पे अपन मॉड्यूल्स को फ्लैश करने वाले हैं। कौन सा भी मॉड्यूल आप फ्लैश करें सबसे पहले आप Bootloop Protector को इंस्टॉल करना, सेफ रहता है आपका डिवाइस बूट लूप में नहीं जाता। तो Bootloop Protector को यहाँ पे मैं सबसे पहले इंस्टॉल कर लेता हूँ। आप देख सकते हैं इंस्टॉल हो चुका है। बैक आ जाएंगे अपन, वापस से इंस्टॉल वाले ऑप्शन पे चलेंगे। तो यहाँ पे अपन इस वाले मॉड्यूल को फ्लैश कर लेंगे जो कि Hdr Extreme version 5 वाला मॉड्यूल है। इस मॉड्यूल की हेल्प से अपन अपने कौन से भी डिवाइस में, कौन से भी गेम्स में हाई ग्राफिक्स को इनेबल कर सकते हैं। यहाँ पे बीजीएमआई में स्मूथ और एक्सट्रीम ग्राफिक्स को इनेबल कर देता, तो इस पर टैप करके मैं इसको इंस्टॉल कर लेता हूँ। तो अभी देख सकते हैं इंस्टॉल हो रहा है। तो इंस्टॉल होने के बाद एक बार अपन अपने डिवाइस को रिबूट कर लेंगे। तो देख सकते हैं यहाँ पे मेरा डिवाइस रिबूट हो गया है। यहाँ पे मैं चलता हूँ ए पैच पे, यहाँ पे मॉड्यूल वाले सेक्शन पे आप देख सकते हैं दोनों भी मॉड्यूल्स अपने सक्सेसफुली फ्लैश हो गए। तो अब अपन यहाँ पे बीजीएमआई को ओपन करेंगे, देखेंगे यहाँ पे ग्राफिक्स इनेबल हुए क्या नहीं। यहाँ पे सेटिंग्स में चलता हूँ मैं, ग्राफिक्स वाले सेक्शन पे आप देख सकते हैं यहाँ पे स्मूथ और एक्सट्रीम ग्राफिक्स अब इसमें अनलॉक हो गए। तो ये पावर रहती है रूट करने की, इजीली आप यहाँ पे ग्राफिक्स को एक्सटेंड कर सकते हैं। यहाँ पे अपन गेम प्ले भी करके देखेंगे अपने को परफॉर्मेंस कैसा मिलता है पहले के मुकाबले और अब कैसा मिल रहा परफॉर्मेंस, सब कुछ मैं आपको डिटेल में एक बार बता दूँ।
So guys hope you enjoy this video. अगर आपको वीडियो थोड़ी सी भी हेल्पफुल एंड इन्फॉर्मेटिव लगी तो यार वो लाइक और सब्सक्राइब बनता कर देना। ऐसे ही वीडियोस आते रहते अपने चैनल। तो चलो वीडियो को एंड करेंगे। I will see in the next video, till then good bye and peace out.